Hello everyone, welcome back my channel education point Adda. तो आज की video class 12th वाले हिंदी मीडियम जो यूपी बोर्ड के छात्र हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। तो इस video में मैं आपको बहुविकल्पी क्वेश्चन बताने वाला हूं जो हर साल आते हैं। तो ठीक, तो हर साल आने वाले प्रश्न यानी कि बहुविकल्पी आपके हंड्रेड वन परसेंट यही आएंगे। तो इन क्वेश्चन को ज़रूर से ज़रूर तैयार कर लीजिएगा, जिससे कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा जो बहुविकल्पी क्वेश्चन होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा इजी हो जाएंगे और आपके पेपर में आ सकते हैं। तो प्लीज़ इस video को अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, और अभी तक जितने हमारे चैनल को सब सब्सक्राइब नहीं करा है, प्लीज़ हमारे चैनल को जाके सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, आवारा मसीहा के रचनाकार हैं। तो देखिए, आवारा मसीहा के रचनाकार कौन है? विष्णु प्रभाकर। तो देखिए, चार ऑप्शन दिए हुए थे। देखिए, मैंने रेड पर इसके आंसर लिखे हुए हैं। तो विष्णु प्रभाकर, गुलाब राय नहीं है, जयशंकर प्रसाद नहीं है, महादेवी वर्मा नहीं है। तो विष्णु प्रभाकर आपके आंसर सही होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, महावीर प्रसाद द्वारा संपादित पत्रिका कौन सी है? तो देखिए, चार ऑप्शन दिए हुए हैं। सरस्वती आपका राइट आंसर होगा, यानी कि आचार्य महावीर प्रसाद द्वारा संपादित पत्रिका कौन सी? सरस्वती थी। ब्राह्मण नहीं है, हिंदू नहीं है, हंस नहीं है। ठीक, अब देखिए, महावीर प्रसाद त्रिवेदी लेखक हैं, किस युग के लेखक हैं? तो देखिए, आपको क्वेश्चन में ही आपका आंसर मिल जाएगा। देखिए, द्विवेदी, द्विवेदी युग के ही हैं, शुक्लोत्तर के नहीं है, भारतेंदु युग के नहीं है, प्रेमचंद युग के नहीं है, यानी कि द्विवेदी युग के महावीर प्रसाद लेखक हैं। अब देखिए, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। अब देखिए, फोर्थ नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ है, कामायनी महाकाव्य के रचयिता हैं, यानी कि देखिए, मैथिली शरण गुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद और रामधारी दत्त दिनकर। तो जयशंकर प्रसाद हैं, यानी कि कामायनी जो महाकाव्य है इसके रचयिता हैं जयशंकर प्रसाद। आप इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, चाहे याद करते चलिए, चाहे आप कॉपी में लिखते चलिए। इस तरह से ये आपके क्वेश्चन जरूर तैयार होंगे। मैं इस बात की गारंटी दे रहा हूँ कि ये क्वेश्चन बार बार ही आते हैं। आपके अगर तीन चार भी इससे फंस गए तो आपका चार नंबर तो बिल्कुल पक्के हो गए। फिर तारक सप्ताह का प्रकाशक वर्ष है उन्नीस सौ तिरालीस, यानी कि देखिए तारक सप्तक का प्रकाशक वर्ष है उन्नीस सौ तिरालीस, उन्नीस सौ उनसठ, उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ छिहत्तर नहीं है, उन्नीस सौ तिरालीस है।
फिर आपका छठा नंबर क्वेश्चन है, संकेत महाकाव्य के रचित रचयिता हैं, यानी कि देखिए संकेत महाकाव्य है उसके रचयिता कौन है? तुलसीदास नहीं है, रामधारी दास दिनकर नहीं है, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला नहीं है, मैथिली शरण गुप्त है। तो मैथिली शरण गुप्त पर आप टिक करेंगे या आप लिख लेंगे उस पर क्वेश्चन बैंक पर। तो देखिए फिर सेवन नंबर क्वेश्चन है, जयसी का पद्मावत किस भाषा में लिखा गया है? ब्रज भाषा में नहीं लिखा गया है, खड़ी बोली में नहीं लिखा गया है, फारसी में नहीं लिखा गया, अवधी में लिखा गया। यानी कि जयसी का पद्मावत किस भाषा में लिखा गया है? यानी कि पद्मावत बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ये हर साल पूछा जाता है, तो अवधी भाषा का में लिखा गया है। तो इस तरह से आप के ये क्वेश्चन तैयार होते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है जो मैं आपको बताऊंगा। देखिए अष्टम याम के रचनाकार कौन है? तो देखिए अष्टम याम गोकुल नाथ नहीं है, वल्लभाचार्य नहीं है, तुलसीदास नहीं है, नाभादास है। नाभादास इसका राइट आंसर है, यानी कि अष्टम याम के रचनाकार हैं नाभादास। फिर शिक्षा का उद्देश्य के निबंधकार हैं। शिक्षा का उद्देश्य ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, हर साल हर साल में पूछा जाता है, तो इसको ज़रूर से ज़रूर आप तैयार कर लीजिएगा, जिससे कि आपकी तैयारी बहुत अच्छी से हो सके। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करिए। देखिए शिक्षा का उपदेश का निबंधकार है डॉक्टर संपूर्णानंद आचार्य, महावीर प्रसाद द्विवेदी नहीं है, रामबख्श बेनीपुरी नहीं है, वासुदेव शरण अग्रवाल नहीं है, तो डॉक्टर संपूर्णानंद है इसके राइट आंसर। फिर टेन नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ, आवारा मसीहा के रचना विधा है, यानी कि जो रचना है वो विधा है किसमें है? देखिए उपन्यास नहीं है, नाटक नहीं है, निबंध नहीं है, जीवनी है। यानी कि आवारा मसीहा की रचना विधा है, यानी कि वो जीवनी है। तो ये आपके क्वेश्चन तैयार होते हैं। देखिए लास्ट क्वेश्चन इस video का, जो ही मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, हिंदी का मौलिक उपन्यास माना जाता है, हिंदी का मौलिक उपन्यास माना जाता है, चंद्रकांता को नहीं माना जाता है, गोदान को नहीं माना जाता है, चरित्रहीन के नहीं, परीक्षा गुरु ही क्या हिंदी का मौलिक उपन्यास माना जाता है, तो परीक्षा गुरु को ही माना जाता है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, मैं फिर से आपको एक बार रिकैप करा दे रहा हूँ पूरी video. ये देखिए मैंने ग्यारह क्वेश्चन लिखे हुए हैं, इन ग्यारह क्वेश्चन में आपके चार से पाँच नंबर बिल्कुल क्लियर होने वाले हैं। मैं देखो गारंटी से साथ बता रहा हूँ, क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं, जिससे कि आपके बहुविकल्पी क्वेश्चन तैयार होंगे।
तो देखिए महत्वपूर्ण बहुविकल्पीय प्रश्न, आप इसको स्क्रीनशॉट लेते चलिए। अबारहमासी के रचनाकार हैं विष्णु प्रभाकर। आचार्य महावीर प्रसाद द्विवेदी का संपादित पत्रिका सरस्वती है। महावीर प्रसाद द्विवेदी लेखक हैं द्विवेदी युग के। ये थर्ड नंबर क्वेश्चन था, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और कामायनी महाकाव्य के रचयिता हैं जयशंकर प्रसाद। तारक सप्ताह का प्रकाशक वर्ष है उन्नीस सौ तिरालीस। संकेत महाकाव्य के रचयिता हैं मैथिली शरण गुप्त। जैसी पद्मावत किस भाषा में लिखा गया? अवधी भाषा में लिखा गया। ये आपके सात क्वेश्चन हुए। अब देखिए अष्टम याम के रचना रचनाकार हैं नाभादास। शिक्षा का उद्देश्य के निबंधकार हैं डॉक्टर संपूर्णानंद। फिर अवामासिया की रचना विधा है जीवनी है, दसवां नंबर क्वेश्चन। और हिंदी का मौलिक उपन्यास माना जाता है परीक्षा गुरु को। इस तरह से ये वीडियो कंप्लीट होती है और प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much. बने रहिए हमारे चैनल Education point Adda के साथ और आपको नेक्स्ट वीडियो में आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी देखने को मिलेगी। और मैंने इससे पहले सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता चुके हैं किस तरह से हिंदी का पेपर आएगा, तो प्लीज़ आप उन वीडियो को ज़रूर से ज़रूर देख लीजिएगा। Thank you so much. बने रहिए हमारे चैनल Education point Adda के साथ।